Hello guys, welcome to my YouTube channel biology classes. <clears throat> Guys आज हम लोग डिस्कस करेंगे plasmamembrane के बारे में। plasmamembrane क्या है उस चीज़ के बारे में जानेंगे विस्तार पूर्वक। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं, टाइम ज़्यादा ना करते हुए, क्योंकि ज़्यादा लंबा लेक्चर भी करने नहीं है। हम्म, जानते हैं हम लोग plasmamembrane के बारे में, plasmamembrane किसे कहते हैं, ठीक है। plasmamembrane किसी भी सेल का, किसी भी एनिमल सेल का आउटर मोस्ट बाउंड्री जो होता है उसे बोला जाता है plasmamembrane. लेकिन प्लांट सेल में जो होता है वो plasmamembrane जो होता है सो अंदर होता है और उसके बाहर जो होता है क्या होता है, सेल वॉल। लेकिन वो देखा जाता है प्लांट सेलों में, सेल वॉल जो है सो प्लांट सेल में देखने को मिलता है, ठीक है। और साथ ही साथ हमारे एनिमल मतलब हमारे सेल में, एनिमल सेल में इस plasmamembrane जो है वो जो है सो सभी प्रकार के मटेरियल को जो है सो अंदर बाहर नहीं होने देता है, कुछ को अंदर बाहर जाने को मतलब कि, अ, परमिशन रहता है। और इसका थिकनेस जो होता है वो सात नैनोमीटर का होता है, इसका मोटाई मीन सेवन नैनोमीटर का होता है। तो हम सबसे पहला लाइन जो है सो वही लिखे हैं कि outer most boundary of the cell, cell का जो है सो आउटर मोस्ट बाउंड्री होता है plasmamembrane. However it most plant cell it is covered by a cell wall, ठीक है। लेकिन मोस्ट प्लांट सेल जो है सो यह कवर्ड होता है किससे, सेल वॉल से, उसके अंदर होता है plasmamembrane, ठीक है। उसके बाद बोलें कि डिफरेंशियली परमेबल होता है, डिफरेंशियली परमेबल और सेलेक्टिवली परमेबल। यह जो है सो सेलेक्टल सेलेक्ट चीज़ों को जो है सो अंदर और बाहर होने देता है, कौन, plasmamembrane, ठीक है। तो अब चलते हैं आगे थोड़ा plasmamembrane के बाद कि इसका जो है कंपोजिशन सेल मेम्ब्रेन का किस आधार से किस प्रकार से बना है। तो plasmamembrane जो है सो लिपिड, plasmamembrane में लिपिड जो है सो चालीस परसेंट होता है, ठीक है। प्रोटीन जो है अंठावन से उनसठ परसेंट होता है और कार्बोहाइड्रेट जो है सो एक से दो परसेंट होता है, ठीक है। लेकिन लिपिड में कैसा लिपिड होता है, क्या क्या होता है उसमें कंटेंट्स, लिपिड में हो सकते हैं, आ, फास्फोलिपिड, कोलेस्ट्रॉल एंड ग्लाइकोलिपिड, ठीक है। अब प्रोटीन में अर्जिनिन और लाइसिन रिच, ठीक है। लेकिन इस कार्बोहाइड्रेट में जो है स्मॉल क्वांटिटीज में होता है, क्या होता है, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड, ठीक है। कोई दिक्कत? ये जो है सो कम मतलब कंपोजिशन है किसका, सेल मेम्ब्रेन का, ठीक है।
चलिए चलते हैं हम आगे अब हम लोग। यह मेरा खाली स्लाइड है। इसके बाद इसमें मॉडल दिया हुआ है, कुछ मॉडल्स दिए हुए हैं, मतलब कुछ वैज्ञानिक ने मॉडल दिया था इस plasmamembrane के बारे में। लेकिन फिर भी बता देना चाहता हूँ कि कुल मिलाकर के इसमें तीन मॉडल्स आए थे, तीन मॉडल दिए हैं, तीन विज्ञान, तीन चार वैज्ञानिक आकर के दिए हैं तीन मॉडल्स। लेकिन हम लोग को डिस्कस करना है कितने के बारे में, दो के बारे में। कौन कौन सा, तो एक होता है यूनिट मेम्ब्रेन के बारे में हम लोग डिस्कस करना है और दूसरा फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में डिस्कस करना है। इसमें एक और एक मॉडल है सैंडविच मॉडल, लेकिन उस सैंडविच मॉडल के बारे में हम लोग को अभी पढ़ना नहीं है। लेकिन फिर भी अगर एडवांस हम लोगों को पढ़ना रहे तो नीट भी का तैयारी वैयारी करना रहे तो उसमें हम लोग उस चीज़ को पढ़ सकते हैं विस्तारित पूर्वक, क्योंकि एन सी ई आर टी ने केवल टच करता है, N C E R T touch करने के बाद उसको तो पूरा पढ़ना ही पड़ता है। लेकिन फिर भी अगर ना पढ़ो तो सेमेस्टर टू ग्रेजुएशन में पढ़ना है। किस चीज़ के बारे में, सैंडविच मॉडल के बारे में, तीनों के बारे में, तीनों मॉडल्स के बारे में विस्तार पूर्वक स्टडी करना है। लेकिन हम लोग उतना फोकस नहीं करना, हम लोग को फोकस करना भी दो मॉडल्स के बारे में, यूनिट मेम्ब्रेन के, यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल के बारे में और एक फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में। ठीक है, तो हम लोग चलते हैं बारीकी से कि यह यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल जो है सो सबसे पहले जो प्रपोज किए थे जे डेविड रॉबर्टसन ने किस उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। उन्होंने बताया था कि, कि सेल में एक आउटर प्रोटीन, ऊपर वाले को बोलता है आउटर प्रोटीन और नीचे एक स्ट्रक्चर के माध्यम से उन्होंने बताया था कि आउटर ऊपर जो होता है आउटर प्रोटीन, प्रोटीन का लेयर होता है, इसे बोला था आउटर प्रोटीन, और नीचे जो होता है उसे बोला था इनर प्रोटीन। ठीक है, उसके बाद उसके बीच में जो गोल गोल और ऊपर गोल गोल जो दिख रहे हैं ये, ये, ये एक मिनट हमको लेने दे, ये और ये, इसको हम लोग बोलते हैं क्या है ये, फास्फोलिपिड। क्या है ये, फास्फोलिपिड। उसमें फास्फोलिपिड में भी जो है ये गोल वाला जो है वो इसका हेड पार्ट है, है ना, और ये नीचे जो लटका हुआ है उसे वो है उसका टेल पार्ट है। ठीक है, और जो टेल पार्ट है वो नॉन पोलर होता है और ये पोलर होता है। ठीक है, लेकिन इस पोलर पार्ट वाला जो है फास्फोलिपिड का पोलर पार्ट और ये आउटर प्रोटीन वाला पार्ट है ना, उसके बीच जो है सो क्या होता है, हाइड्रोफिलिक, है ना। हाइड्रोफिलिक कहने का मतलब होता है कि यह जैसे वाटर को जो है सो एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, वाटर को एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, उसी प्रकार से जो इनर प्रोटीन और ये जो है सो क्या है, फास्फो, फास्फोलिपिड का हेड है ना, के बीच ये जो है सो हाइड्रोफिलिक है, वो भी जो है सो वाटर को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। और ये टेल पार्ट है वो जो है सो नॉन पोलर होता है, जिससे वो जो है सो वाटर को जो है सो रिपेल करने का काम करता है। क्या करता है? रिपेल करने का काम करता है, ठीक है। उसी को हम लोग इसी फॉर्म में लिखे हैं कि इसको स्ट्रक्चर के माध्यम से कि प्रोटीन इज कंटिन्यूअस। देखो प्रोटीन उसका जो है सो ऊपर कंटिन्यूअस है, है ना, लगातार है, ठीक है। उसके बाद lipid bilayer sandwich inner and outer layer protein, है ना, लिपिड जो है सो बाई लेयर्ड है, ठीक है, लिपिड बाई लेयर्ड तो है, ठीक है। इसके बाद हाइड्रोफोबिक कहने का मतलब होता है ना, हाइड्रोफोबिक में जैसे वाटर को रिपोल करता है ये टेल पार्ट वाला, ठीक है, ठीक है। Lipid bi lipid bilayered, lipid मतलब इसमें जो है लिपिड बाई लेयर्ड का होता है सैंडविच बिटवीन, सैंडविच शेप का between inner and outer layer, ठीक है। Plasmamembrane is a like sandwich, किस, किस तरह होता है, सैंडविच लाइक का होता है plasmamembrane, ठीक है, किसमें, यूनिट मेम्ब्रेन में, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलेंगे किस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे हम लोग, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में, कि इस फ्लूइड मोज़ेक मॉडल को सबसे पहले जो है सो as a Singer and G L Nicolson, है ना, दोनों ने बताया था किसे, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में। इसमें क्या होता है ना कि फ्लूइड मोज़ेक कहने का मतलब इसमें फास्फोलिपिड जो हम बताए थे हेड एंड टेल के बारे में, है ना, पोलर पार्ट, ये सब जो है सो एक मोज़ेक शेप में जो है एक मतलब मैनर में नहीं होता है, जहाँ तहाँ जो है सो निकला हुआ होता है, ठीक है, इसलिए इसे मोज़ेक उसी से नाम रखा गया है, ठीक है। इसने ना प्रपोज किया था किसने, सिंगर और निकोलसन ने, ठीक है। देखो इसमें जो सो लिपिड का जो सो बाई लेयर्ड है, दो लेयर्ड है, कोई दिक्कत है, इसे बोला जाता है एक्सट्रिंसिक प्रोटीन और नीचे वाले को इसको बोला जाता है इंट्रिंसिक प्रोटीन, ठीक है, कोई दिक्कत। और ये जो सो ग्लाइको प्रोटीन कहलाता है, ठीक है। और इसी में से एक हम लोग फास्फोलिपिड का एक आइसोलेट किए, निकाले हैं एक सिंगल को, और उसको, उसको हम लोग इंडिकेट किए कि ये इसका जो है सो हेड पार्ट है, है ना, जो वाटर को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, और ये जो इसका नॉन पोलर पार्ट है, है ना, जो क्या कहता है फैटी एसिड का होता है, जो आ, मतलब इसको जो है सो मतलब कि वाटर को जो है सो रिपेल करने में मदद करता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग उसी चीज़ को बोले कि protein is a not a continuous. देखो प्रोटीन इसमें कंटिन्यूअस है क्या, नहीं है, ठीक है। उसी से आगे हम लोग लिखें protein are the embedded liquid bilayered, protein are a embedded lipid bilayered, ठीक है, लिपिड का बाईलेयर्ड होता है, है ना, एम्बेडेड मतलब एम्बेडेड कहने का मतलब है कि जहाँ तहाँ होता है, समझा ना, एम्बेडेड होता है प्रोटीन बाईलेयर्ड है। मोइज किस फॉर्म में होता है, एक मोइजेक फॉर्म में, मोइजेक नहीं बताएं कि जहाँ तहाँ निकला हुआ होता है, क्यों प्रोटीन का कोई लेयर ऊपर में है नहीं, ठीक है। Plasmamembrane is a not a yes like a sandwich, है ना, क्या होता है सैंडविच के लाइक का नहीं होता कोई, इसमें बताया मतलब फ्लूइड मोज़ेक मॉडल में, ठीक है, कोई दिक्कत। अब हम लोग आगे चलते हैं, क्या अच्छा पढ़ना है इसके बाद हम लोग को फंक्शंस के बारे में पढ़ना है, किसी के plasmamembrane के फंक्शंस के बारे में। तो सबसे पहले जानेंगे हम लोग रेगुलेशन ऑफ मटेरियल, मटेरियल का रेगुलेशन किस प्रकार से होता है, है ना। तो जानेंगे हम लोग मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल, मतलब आसानी से जो है सो किसी मॉलिक्यूल का मूवमेंट जो है सो आसानी से किस आधार से होता है। तो सबसे लिपिड जो लिपिड सोल्यूबल होता है वो जो है सो ईजिली क्या होता है, इजीली इसको लिख सकते हो कि इजीली जो है क्या होता है, मूवमेंट करता है, या जो है सो मतलब किसमें, plasmamembrane में इजीली, ठीक है। और ये जो न्यूट्रल गैस इन ग्लूकोज ये भी इजीली, लेकिन आयंस जो होता है वो plasmamembrane में डिफिकल्ट, बहुत डिफिकल्ट होता है इसको मूवमेंट में, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत, बस इतना ही जानना है। उसके बाद इसका ट्रांसपोर्टेशन के बारे में जानेंगे, ठीक है, कि plasmamembrane में जो है ट्रांसपोर्टेशन मॉलिक्यूल का किस प्रकार से होता है, ठीक है। तो देखो बाबू, एक्टिव ट्रांसपोर्ट और पैसिव ट्रांसपोर्ट, दो ट्रांसपोर्ट होते हैं हमारे किसमें, plasmamembrane में, ठीक है। Low concentration to high concentration, है ना, लो कंसंट्रेशन से लेकर किसी मॉलिक्यूल का लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन किसमें होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट में, लो से हाई, ठीक है, अगेंस्ट the concentration gradient, कोई दिक्कत, against the concentration gradient, up hill movement, है ना, अप हिल मतलब कि ऊपर की ओर, अप हिल मूवमेंट करवाता है, और जब अप हिल ऊपर की ओर जा रहा है तो उसको एनर्जी चार्ज होता है, है ना, तो with the use of cell energy, cell के एनर्जी से, ठीक है, जिसका एग्जाम्पल है सोडियम पोटेशियम पंप, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इसमें पैसिव में जो है सो high concentration to low concentration movement करवाता है, ट्रांसपोर्टेशन करवाता है, ठीक है, along to the along along to the concentration gradient, ठीक है, along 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 to the concentration gradient, downward down hill movement, down hill मतलब कि नीचे की ओर मूवमेंट करवाता है, कोई दिक्कत नहीं। Without use of energy, cell energy, cell का कोई एनर्जी यूज नहीं होता है, कोई दिक्कत नहीं, नहीं होना भी नहीं चाहिए, ठीक है। अगर किसी को किसी प्रकार से कोई आपत्ति हो, किसी को कोई डाउट हो या डाउट क्लियर करना हो तो कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट का वहाँ पर गौर करूँगा और मैं वहाँ से जवाब देने का प्रयास करूँगा। हाँ, अब हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर ही किसके, तो हम लोग पढ़ेंगे पैसिव के बारे में कि पैसिव ट्रांसपोर्ट के जो है सो कुछ जो है सो क्या है एग्जाम्पल्स हैं, उस चीज़ के बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्या है, तो डिफ्यूजन प्रोसेस, ठीक है। डिफ्यूजन क्या होता है कि मूवमेंट ऑफ सोल्यूट मॉलिक्यूल, ठीक है, movement of solute molecule from high concentration to lower concentration, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे गैस है ना, उसे बोलते हैं हम लोग क्या, डिफ्यूजन प्रोसेस। और उसी प्रकार से हम लोग बोलेंगे ऑस्मोसिस, है ना, movement of water molecule, water molecule का मूवमेंट करवाना किससे, across the cell membrane, cell membrane से, तो high concentra high water potential to low water potential, ठीक है, उसे बोलेंगे हम लोग ऑस्मोसिस। और उसी प्रकार से हम लोग डिफ्यूजन प्रोसेस के बारे में, it is a it is a carrier, है ना, it is a क्या है, facilitated diffusion, it is a carrier, carrier मतलब ढोना, है ना, mediated transport in the in in which the molecule move to the higher concentration to lower concentration, ठीक है, किसके माध्यम से, कैरियर प्रोटीन के माध्यम से, ठीक है। कोई दिक्कत और किसी प्रकार का कोई दिक्कत हो तो तुम लोग पूछ सकते हैं, हम तो को बता दिए हैं, ठीक है।
अब समझ में आया ना कि किसे कहते हैं हम लोग फैसिलिटेड डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस किसे बोलते हैं, सो है ना, डिफ्यूजन किसे कहते हैं। और ना भी आया हो तो पूरा जिसको ना समझ में आया हो उस हमको कमेंट सेक्शन में बोल दें कि हमको नहीं समझ में आया, उसको फिर से मैं क्लेरिफाई करूँगा, है ना। और फिर अपना पर्सनल कोई दे देंगे आईडी, आराम से उसको हम अच्छा तरह से उसको क्लेरिफाई कर दूँगा, ठीक है। नहीं तो फिर से हम इसी को दोहराएँगे, ठीक है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग अब एक्टिव ट्रांसपोर्ट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। एक्टिव के बारे में एक कुछ एग्जाम्पल के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है। एक्टिव, एक्टिव है ट्रांसपोर्ट में होता है इंडोसाइटोसिस, है ना। Intake of material along the folding of, है ना, इनफोल्डिंग ऑफ सेल मेम्ब्रेन, है ना। जब किसी मटेरियल को लेता है कौन, मेम्ब्रेन, किसके माध्यम से, वैक्यूल के माध्यम से, कब, जब इनफोल्डिंग होता है सेल मेम्ब्रेन तब, तो उसे क्या बोलते हैं, इंडोसाइटोसिस, इंडोसाइटोसिस, ठीक है। इनटेक ऑफ मटेरियल मतलब लेना, इनटेक करना मटेरियल का, ठीक है। Intake of material along to the infolding of cell, cell के इनफोल्डिंग में फ्रॉम किसके द्वारा, वैक्यूल के, ऑफ वैक्यूल मतलब वैक्यूल के द्वारा, ठीक है। उसके बाद होता है exo, exocytosis, outtake of material, material को जैसे आउटटेक करना अलोंग, अलोंग the outfolding, है ना, outfolding of the cell, cell का आउटफोल्डिंग में सेल मेम्ब्रेन का, है ना, किसके माध्यम से, वैक्यूल के वैक्यूल के माध्यम से, ठीक है, वैक्यूल के फॉर्म में, वैक्यूल के द्वारा, ठीक है। कोई दिक्कत, अगर दिक्कत हो तो पूछ लेना, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग इसमें देखें हम लोग कि इनटेक ऑफ मटेरियल, किसी मटेरियल को अगर ले रहा है सेल मेम्ब्रेन, जब इनफोल्डिंग कर रहा है तो किसी मटेरियल को ले रहा है, ठीक है। और जब ले रहा है तो किस फॉर्म में, लिक्विड के फॉर्म में ले रहा है कि सॉलिड के फॉर्म में ले रहा है। अगर सॉलिड के फॉर्म में ले रहा है तो उसको बोलेंगे हम लोग फैगोसाइटोसिस, है ना। अगर लिक्विड के फॉर्म में ले रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे पिनोसाइटोसिस, है ना। अगर फैगोसाइटोसिस है तो फैगोसाइटोसिस हम लोग किसे कहते हैं, intake of material in the solid form, solid के फॉर्म में लेना इनटेक मटेरियल कहलाता है, जिसे बोला जाता है सेल ईटिंग प्रोसेस। क्या बोलता है, cell eating process, eating process बोला जाता है। अब पिनोसाइट में intake of material in liquid form, अगर लिक्विड फॉर्म में लेता है तो उसे बोलते हैं सेल ड्रिंकिंग प्रोसेस। कोई दिक्कत, दिक्कत हो तो पूछ लेना मेरा भाई, आप सबों के लिए तो हम बना ही रहे हैं। अगर कोई दिक्कत हो तो आप लोग बेहिचक क्वेश्चन कर सकते हैं, हाँ, मैं बताने का बहुत ज़्यादा प्रयास करूंगा और हमेशा तत्पर रहूँगा आप लोगों को उत्तर देने के लिए। साथ ही साथ सेल मेम्ब्रेन का क्या काम होता है, इम्पल्स ट्रांसमिशन का, ठीक है, न्यूरल सेल, कोई दिक्कत। और साथ ही साथ बैरियर का भी काम करता है, है ना, बैरियर का भी काम करता है कौन, plasmamembrane, सेल मेम्ब्रेन। हाँ, कंफ्यूजन रखना सेल मेम्ब्रेन और plasmamembrane का कोई कंफ्यूजन मत रखना। इतना बताने के बाद बोलोगे सेल मेम्ब्रेन क्या है, plasmamembrane क्या है, it is same thing, इसका मतलब सब सेम मीनिंग होता है, ठीक है। कोई दिक्कत होगा तो पूछ लेना कि barrier act as a barrier between to the extra to intra environment, है ना। उम्मीद करता हूँ कि किसी को कोई दिक्कत ना हुआ हो। अगर हुआ भी हो कोई दिक्कत नहीं है, एक बार में ना हुआ, एक बार में समझ में ना आए तो दो बार वीडियो देख करके देखना। अगर दो बार में भी ना समझ में आए तो डायरेक्ट सीधा कमेंट सेक्शन में कमेंट ठोक डालो, फिर उसके बाद मैं उसको समझाने का पूरा अच्छा तरह से प्रयास करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबों को।